कल होने जा रही अनंतम्मानी और आधिका मर्चंट की शादी में शामिल होने के लिए विश्व प्रसिद्ध महाकाल मंदिर के पुजारी भी मुंबई पहुंचे अंबानी परिवार के निमंतरन पर पहुंचे पुजारीों ने चांदी के बेलपत्र भस्न और प्रसादी भें परिवार के नियोते पर बाबा महाकाल के दरवार में जो पुजारी होते हैं वो मुंबई पहुंचे हुए थे और चांदी के बेलपत्र भस्न और प्रसाद उन्होंने भेंट की है इतना ही नहीं अनंतमानियों और राधिका मर्चंड के सुखी दामपत्य जीवन के लिए पुजारीों ने शिव शक्ति पूजन भी करवाया और देश की सबसे बड़ी शादी की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं शादी में शामिल होने के लिए देश विदेश से कई मशूर शक्षियत मुंबई पहुंच चुकी है शादी से पहले होने वाली रस्म जारी है इसमें मामेरू की रस्म, संगीत सेरेमनी, हल्दी समारोह, शिव पूजा, बड़ी भविता के साथ हुई और इसके बाद वो तारीख जिसका अंतजार पूरी दुनिया को हुई यानि 12 जुलाई जिस दिन अनंत और राधिका शादी के पवित्र बंधन में बंध जाएंगे कल यानि 12 जुलाई यानि वो दिन जब अनंत अंबानी और राधिका मर्जनेट एक दूजे के हो जाएंगे अंबानी परिवार में फिर एक बाद शादी की शैनाई बजने वाली है जिसमें अब सिर्फ कुछ घंटों का वक्त ही बाकी है शादी से पहले की सभी रस्में और समारो उत्सा और उमंग के साथ हो रहे हैं पूरा अंबानी परिवार अनंत और राधिका की शादी को बेहत खास बनाने में लगा हुआ है इस बीच एंटिलिया में शिवशक्ती पूजा का आयोजन हुआ जो अनंत और राधिका की मंगल कामना के लिए रखी गई थी जहां तमाम बॉलिवूट सेलेप्स और परिवार के सजस्यों ने हिस्सा लिया इस दोरान रिलाइस इंटर सीज के शेयरमेन वुकेश अंबानी की मा कोकिला बेन भाई अनिल अंबानी अपनी पतनी टीना अंबानी के साथ शिवशक्ती पूजा में शामिल हुए नीता अंबानी भी अपने अलगी अंदाज में महमानों का स्वागत करते हुए नजर आई वहीं रात में यंग्स्टर नाइट का भी आयोजन हुआ जिसमें बॉलिवुड सितारों का जमावडा लग गया बारा जुलाई वो तारीख है जब अनंद अंबानी और राधी का मर्चेंट विवा के पवित्र बंदन में बंद जाएंगे बारा जुलाई को शादी है जब अनंद और राधी का साथ फेरे लेंगे इसके लिए दोपहर तीन बजे का मोहरत है यह कारकरम एंटिलिया में ही होगा तेहरा जुलाई को शे बजे आशिरवाद यानि मिनी रिसेप्शन होगा यह कारकरम नीता मुकेश अंबानी कल्चरल सेंटर में होगा 14 जुलाई को मुके रिसेप्शन होगा इस ग्रैंड वेडिंग्स रिसेप्शन में कई नामी हस्तिया शामिल होगी अनंद अंबानी और राधीका की ग्रैंड वेडिंग में अब कुछ घंटो का ही वक्त बचा है जिसके हर रंग की गवाद दुनिया बनने जा रही है कर दो है